सब्सक्राइब कीजिए नासा हिंदी न्यूज चैनल को और दबाए इस बेल आइकॉन को तकी आपको मिली सके हमारी लेटिस वीडियो सबसे पहले और ये बिल्कू से पहले क्या आज से लगभग 30 करोणों साल पहले प्रित्वी पर एक ऐसे जीव का जन्म हुआ जो 12 करोणों साल तक राज करने वाला था ये जीव कोई और जीव नहीं बलकि सबसे भयानक डाइनसौ ही था आज से लगभग 6.50 को साल पहले अंतरिक्ष से आये एस्टेरोइड के टक्राने की वजह से डाइनसौ का प्रित्वी पर से पूरी तरीके से अंथ हो गया था और नहीं इस बात में कितनी सच्चाई है ये तो काल के गर्थ में ही समाया हुआ है पर डाइनसौ हम मनुश्यों के आगे बहुत ज़्यादा जिये हैं धर्ती पर और वह इतना कुछ देखते हैं जिसकी हम कभी कल्पना भी नहीं कर सकते आज से 4.5 अरब साल पहले प्रित्वी क साल पहले ही धर्ती पर आए प्राश्न यह है कि डाइनसौ के पहले धर्ती पर क्या हुआ करता था क्योंकि जीवन तो धर्ती पर डाइनसौ से भी ज्यादा पुराना है तो यह बात जरूर है कि डाइनसौ से भी पहले धर्ती पर कई प्रकार के जीव रहते थे दरसर डाइन दाइनसौ से भी 30 करोडों साल पहले कई सारे जीव वह भी बहुत उन्नत किस्म के पृत्वी पर थे। दाइनसौ से 30 करोडों साल पहले मतलब आज के समय से 53 करोडों साल पहले। इसे पालियाजोव की एरा कहा जाता है और इसमें ऐसे ऐसे जीव थे जो धर्ती पर न जाने कि सब जीवों के बारे में, आप शायद जानकर आश्चर्य करेंगे की डैनसों के जन्म के पहले ही लगभग धाई करोर साल पहले एक बहुत बड़ी जीवों की विलुप्तता की घटना सामने आई थी. एक इस विलुप्तता की घटना में ऐसी घटना हुई की पृतवी के सभी भाग में रहने वाले 70% कशेरु की जीव और समुद्र में रहने वाले 96% जीवों का पूरी तरीके से नाश हो गया था. उनका पूरी तरीके से अस्तित्व ही मिट गया था और इस एक्स्टिंशन के बाद ही धर्ती पर डाइनसों का जन्म हुआ था तो चलिए देखते हैं कि वह जीव थे कौन-कौन से मेगिन यूरोपसस आज से लगभग तिरपन करोड साल पहले धर्ती पर रीड की हड़ी वाले जीव आर्थरोपॉड जानी जिनके कई सारे पैर होती हैं गोनगा जैसे चलने वाले जीव इन सब प्रकार के जीव की उत्पत्ती हो गई थी यही जीव धीरे धीरे कई प्रकार की जीवों में एवॉल्व हो गए कई सारे जीव तो समुद्र से निकल कर स्थल पर रहने वाले जीवों में कनवट हो चुके थे तो कुछ आज के हमारे दिखने वाले जीव जैसे छिपकली क्रोकोडाइल और रीर की हड़ी वाले जीवों में कनवट हो गए थे इसी में से एक था मेगन्यूरोपसस आपने वह जीव देखा ही होगा जो बरसात के समय में आकाश में पूरी तरीके से फैल जाते हैं जिसे हम जानते हैं ड्रेगन्फलाई के नाम से जी हां यह मेगन्यूरोपसस इसी ड्रेगन्फलाई का पूर्वज है जानते हैं इसकी लंबाई एक मीटर से भी ज्यादा होती थी यानि इतना बड़ा ड्रेगन्फलाई और यह बहुत ही खतरनाक होते थे माना जाता है कि यह डाइनसौ से भी पहले की जीव हैं जो कि डाइनसौ के अस्तित्व में ना रहने के बाद में भी धर्ती पर सर्वाइव कर पा रहे हैं पर अब यह थोड़े छोटे आकार के हो गए हैं ब्रॉंटिस्कॉपियो किया आपको पता है कि डाइनसौर से भी 20-22 करोर साल पहले यानि आज से 44 साल पहले एक ऐसा बिच्छू पृत्वी पर जन्म ले चुका था जो कि आकार में बहुत बढ़ा था माना जाता है कि यह बिच्छू आकार में एक मीटर तक था और इस बिच्छू का नाम था ब्रॉंटोस्कॉपियो वे ज्यानिक बताते हैं कि आज से 44 करो साल पहले पृत्वी पर ओक्सीजन की मात्रा बहुत ज़्यादा थी इसलिए उस समय के जीवाकार में बहुत ज़्यादा बढ़े थे इसी तरह एक जीव था जिसे माना जाता है कि यह डाइनासौरस का पूर्वक था इनही जीवों से डाइनसौर एवॉल्व हुए थे इस जीव का नाम था दिनोसेफलोसौरस पृत्वी के कई भागों पर खास तोर पर चीन के दक्षिनी भाग में इस जीव के कुछ अवशेश मिले हैं जिसका अध्ययन करने पर पाया गया है कि इस जीव की गरदन ही मात रठारा से 20 फीच तक लंबी होती थी और इसी पानी में रहता था यह जीव बहुत ही ज्यादा खतरनाक था और अपने शिकार को किसी भी कीमत पर छोड़ता नहीं था माना जाता है कि इस जीव का अस्तित्व में आना आज से 25 साल पहले ही शुरू हो गया था अपने कई सारी टांगों वाला वह जीव कंखजुरा देखा ही होगा छोटा सा होता है मुश्किल से एक क्या दो इंच के आकार नहीं होता है पर क्या होगा अगर आप एक 8 फुट लंबे कंखजुरा जैसे जीव को देखेंगे यकीन नहीं होता स्कॉटलंड और नौर्थ अमेरिका जैसे जगहों पर वैज्ञानिकों को ऐसे ही एक जीव का अवशेश मिला है जो की आज से 35 से 36 करोड साल पहले का है जो की डायनसौ के भी समय के पहले का है जीव का नाम है और आथ्रोपलुरा थेरोसेफालियन बिल्कुल छिपकली की तरह दिखने वाला एक जीव जो की आकार में 3 मीटर कितना लंबा था नाम था तेरोसेफालियन यह जीव बहुत ही ज्यादा खतरनाक था और डायनसौ से भी पहले के जमाने का जीव था आज यह जीव शायद उन बड़े बड़े चिपकलियों जैसे मॉनिटर लिज़र्ड जैसे चिपकलियों के पूरवज हो सकते हैं पर पहले के जमाने की यह चिपकली आज के जमाने की चिपकली से बहुत ज्यादा खतरनाक हुआ करते थे जिस तरह से इनके अवशेश मिले हैं यह बताते हैं कि यह बहुत ज्यादा खतरनाक जीव था